Hello everyone, welcome to studytube. आज है 12 जुलाई और इस डेट से जो भी महत्वपूर्ण MCQ है मैं आप तक लेकर आया हूं। तो आगे बढ़ने से पहले आपके लिए ये प्रश्न है, इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके देना है। ये चार ऑप्शन है, तो आपको बताना है इनमें से कौन सा एक गैर संवैधानिक निकाय है। गैर संवैधानिक कहने का मतलब कि हमारे संविधान में उसके बारे में कुछ नहीं लिखा हुआ है, किसी भी आर्टिकल, किस कोई भी आर्टिकल उसे डील नहीं करता है। तो ये कौन है? वित्त आयोग, निर्वाचन आयोग, नीति आयोग कौन है? आपको इसका उत्तर देना है कमेंट बॉक्स में लिख करके। देखिए, आप वीडियो का अगर PDF चाहते हैं, जो आप स्क्रीन पर देखते हैं वो अगर आप PDF के फॉर्म में चाहते हैं तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। मैं वहाँ हर वीडियो का PDF अपलोड कर देता हूँ। चलिए, पहला हमारा प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री, मानव संसाधन विकास मंत्री जो हमारे हैं वो है प्रकाश जावड़ेकर, कितने संस्थान को प्रतिष्ठा के संस्थान घोषित किया है? तो हमारा आंसर है सिक्स, छह स्थान है। कौन कौन सा है चलिए देखते हैं। इस छह में तीन तो है पब्लिक सेक्टर का और तीन है प्राइवेट सेक्टर का। तो देखिए, जो पब्लिक सेक्टर सेक्टर से विश्वविद्यालय है उसमें है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी कि आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी दिल्ली और Indian Institute of Science Bangalore. और तीन है निजी विश्वविद्यालय यानी कि निजी क्षेत्र का। एक है रिलायंस फाउंडेशन द्वारा जियो इंस्टीट्यूट, बिट्स पिलानी और Manipal academy of higher education. तो ये छः हैं, तीन प्राइवेट से हैं और तीन पब्लिक से हैं। देखिए, टोटल टारगेट तो है बीस, ठीक है, बीस संस्थान को चुना जाएगा। अभी छह संस्थान को चुना गया, अभी चौदह संस्थान और चुने जाएंगे। इस बीस में दस होगा प्राइवेट सेक्टर से और दस होगा पब्लिक सेक्टर से, यानी कि प्राइवेट विश्वविद्यालय और पब्लिक विश्वविद्यालय। और जो गवर्नमेंट का टारगेट है इस बीस को चुनने का, वो ये है कि जो हमारे मानव संसाधन विकास मंत्री हैं उन्होंने कहा कि हमारे इंडिया में कुल लगभग आठ सौ विश्वविद्यालय हैं, लेकिन वर्ल्ड लेवल पर अगर बात करें तो एजुकेशन के मामले में उसमें से एक से दो ही विश्वविद्यालय हैं जो टॉप हंड्रेड या टॉप टू हंड्रेड के अंदर आते हैं। तो इनका टारगेट है कि हम बीस प्रतिष्ठा के संस्थान को चुनें और उसे वर्ल्ड के, वर्ल्ड में जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं उनमें कंपेयर करें, उनमें टॉप हंड्रेड में, टॉप फाइव हंड्रेड में लाएं। पहले तो टारगेट है कि हम दस सालों में इस बीस संस्थान को हम टॉप फाइव, टॉप फाइव हंड्रेड में लेकर के आएंगे, उसके बाद टॉप हंड्रेड में लेकर आएंगे। इसके लिए सरकार की तरफ से हेल्प किया जाएगा। जो सार्वजनिक क्षेत्र वाले विश्वविद्यालय हैं उसमें से प्रत्येक को एक हज़ार करोड़ रुपए का वित्तीय, एक हज़ार करोड़ रुपए का वित्तीय सहायता दी जाएगी पाँच वर्षों की अवधि में। जो भी सार्वजनिक क्षेत्र वाले हैं, निजी क्षेत्र वाले के हो, निजी क्षेत्र वाले को नहीं मिलेगा, उनको अप, उनको खुद मैनेज करना होगा। तो फिलहाल तीन है, फिलहाल छः हैं, तीन प्राइवेट से, तीन पब्लिक से। और आगे देखते हैं, आगे जो चौदह और चुननी है उसमें से कौन कौन सा आता है। तो बस टारगेट यही है कि हमारे इंडिया का भी कुछ विश्वविद्यालय ऐसा हो जो टॉप फाइव हंड्रेड में, टॉप हंड्रेड में आए पूरे वर्ल्ड में। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस अब देख लीजिए ग्यारह जुलाई दो हज़ार अठारह, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे।
क्या करते हैं इस दिन? जनसंख्या दिन पर दिन पूरे विश्व में बढ़ती जा रही है। हमारे इंडिया तो, हमारा इंडिया तो दूसरे पोजीशन पर है, पहला चाइना पोजीशन पर है जनसंख्या के मामले में। तो जनसंख्या कंट्रोल कैसे करें, इस पर जागरूकता फैलाया जाता है, कैसे किस तरह से फैमिली प्लानिंग किया जाए। इस वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 2018 का जो विषय है वो देखिए, ये ये है, family planning is a human right. Family planning is a human right, ये है विषय वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 2018 का। तो इसे भी आप ध्यान में रखें। अगला है, भारत ने किस देश के साथ विज्ञान और प्रौद्योगिकी क्षेत्र में सहयोग के लिए पाँच समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो किस देश के राष्ट्रपति अब हमारे इंडिया में है? वह है दक्षिण कोरिया के मून जे इन। हमारा आंसर है दक्षिण कोरिया। टोटल 11 समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए हैं, जिसमें से पाँच है साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे। दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल और करेंसी है वॉन। विश्व बैंक के अनुसार दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में भारत का स्थान क्या है? पहले नंबर पर है यूएसए, दूसरे नंबर पर है चाइना, तीसरे नंबर पर, छठे नंबर पर है इंडिया, तीसरे नंबर पर है जापान। इसे भी आप ध्यान रख सकते हैं। लेकिन आपको यूएसए चाइना तो नहीं भूलना है और अपना इंडिया तो बिल्कुल भी नहीं। इंडिया छठे स्थान पर है, यूएसए पहले स्थान पर, चाइना दूसरे स्थान पर। तो विश्व बैंक ने ऐसा कहा है। विश्व बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? वो है अमेरिका राजधानी वाशिंगटन डीसी में। एक बात और, जो आप सिक्स्थ पोजीशन पे इंडिया को देख रहे हैं, पहले क्या था कि सिक्स्थ पोजीशन पे 2016 के अकॉर्डिंग अगर बात करें, ये जो है ये 2017, 2017 में जो अर्थव्यवस्था रहा है उसके बेसिस पे निकाला गया और 2016 के बेसिस पे जो निकाला गया था तो उसमें फ्रांस छठे स्थान पर था, लेकिन अब फ्रांस सातवें पर चला गया है। यानी कि सातवां जो आप देख रहे हैं ये फ्रांस का है पोजीशन और हमारा इंडिया का है छठा position. Sun Pharma consumer health care दवा कंपनी है, ने किस अभिनेता को स्वास्थ्य पूरक रिवाइटल एच ब्रांड का ब्रांड एम्बेसडर के रूप में चुना है? रिवाइटल एच, तो ये है अक्षय कुमार। हाल ही में भारत कोरिया प्रौद्योगिकी विनिमय केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? ये किया गया है नई दिल्ली में। नई दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल और यहाँ के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो है अनिल बैजल। दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है। किस राज्य सरकार ने हाल ही में यहूदी समुदाय को धार्मिक अल्पसंख्यक का दर्जा दिया है? तो ये है गुजरात। और गुजरात पहला ऐसा राज्य नहीं है, इससे पहले दो राज्य और हैं, महाराष्ट्र है, पश्चिम बंगाल है और थर्ड नंबर पर है गुजरात। देखिए हमारे इंडिया में जो यहूदी की संख्या है वो है लगभग पैंतालीस सौ, चार हज़ार पाँच सौ यहूदी है हमारे इंडिया में और सबसे ज़्यादा है महाराष्ट्र के अंदर। महाराष्ट्र के अंदर लगभग पच्चीस सौ यहूदी हैं। उसके बाद और भी स्टेट्स हैं, मिजोरम है, मणिपुर है, ये सारे भी स्टेट्स हैं और वेस्ट बंगाल और गुजरात, ये तीन स्टेट्स आप नाम नहीं भूलना है आपको कि इन स्टेट्स में यहूदी समुदाय को धार्मिक अल्पसंख्यक की दर्जा दी, दी जा चुकी है। गुजरात के सीएम हैं विजय रूपानी।
और स्टेट स्टेट वाइज बात करें तो सबसे ज़्यादा यहूदियों की संख्या है वो है महाराष्ट्र में। बिहार ग्रामीण बैंक को किस बैंक के साथ विलय की मंजूरी मिल गई है? तो बिहार ग्रामीण बैंक ये मर्ज हो जाएगा मध्य बिहार ग्रामीण बैंक से। हमारा आंसर है ए। किस राज्य सरकार ने माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसके तहत एक वर्ष में 9500 कॉलेज छात्रों छात्रों को मुफ्त डिजिटल प्रशिक्षण प्रदान कराया जाएगा? मुफ्त डिजिटल प्रशिक्षण प्रदान कराया जाएगा, ऐसा एक राज्य ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ ज्ञापन समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो वो राज्य है गुजरात, झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। देखिए इनमें से कोई नहीं है, मैं ऑप्शन में टाइप करना भूल गया। हमारा आंसर है राजस्थान। ठीक है, तो ये वो स्टेट है जो माइक्रोसॉफ्ट के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। राजस्थान की जो कैपिटल है वो है जयपुर, पिंक सिटी, और यहाँ के सीएम है वसुंधरा राजे। और राजस्थान में एक हिल, एक मात्र हिल स्टेशन है माउंट आबू, जहाँ दिलवारा का टेम्पल है। वर्तमान में विश्व शहर विश्व शहर शिखर सम्मेलन 2018 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ये किया जा रहा है सिंगापुर में। सिंगापुर सिंगापुर की राजधानी है सिंगापुर सिटी, करेंसी है डॉलर। और ये जो आयोजन होता है ये हर दो वर्ष में होता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखें, दो वर्ष में होता है। और ये जो 2018 में जो आयोजन हो रहा है ये सिक्स्थ एडिशन है। अगला है दुनिया के सबसे ऊंचे ज्वालामुखी माउंट ओजोस डेल सलाडो पे किस भारतीय ने सफलतापूर्वक चढ़ाई कर ली है? देखिए यहाँ मैंने इस क्वेश्चन में हाल ही ये मैंने शब्द नहीं लगाया है, तो हमारा जो आंसर है ये मल्ली मस्तान बाबू और सत्यरूप सिद्धांता ये दोनों हैं, यानी कि उपर्युक्त दोनों हैं। मल्ली मस्तान बाबू ये 2015 में इन्होंने चढ़ाई की थी और जब इन्होंने चढ़ाई की तो फिर वापस नहीं आए, ये उन, इनका डेथ हो गया उसी टाइम। और सत्यरूप सिद्धांता ये 2018 में ये हाल ही में चढ़ाई की इन्होंने। तो माउंट ओजोस डेल सलाडो, मल्ली मस्तान बाबू ये पहले भारतीय थे जो इस पर चढ़ाई किए थे और दूसरे बन गए हैं सत्यरूप सिद्धांता। ये है ये है सत्यरूप सिद्धांता और ये है मल्ली मस्तान बाबू। और ये माउंट ओजोस डेल सलाडो ये दो कंट्री है, south American country, Chile Chile और अर्जेंटीना, तो इसके बॉर्डर पर है। और जो एंडीज पर्वत श्रृंखला है उसमें है। एंडीज पर्वत श्रृंखला आप याद रखें कि दुनिया की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला है एंडीज पर्वत श्रृंखला। अब कुछ पॉइंट्स और आप ध्यान में रखें कि अंटार्कटिका अंटार्कटिका के सबसे ऊंचे ज्वालामुखी माउंट सिडले माउंट सिडले पर चढ़ने चढ़ने वाले पहले भारतीय बने हैं ये सत्यरूप सिद्धांता, तो ये भी आपको नहीं भूलना है। उसके बाद जो मल्ली मस्तानी बाबू हैं इनके बारे में कुछ देख लीजिए। दुनिया में सबसे तेजी से सात चोटियों का फतह करने वाले पर्वतरोही थे ये। उसके बाद अंटार्कटिका के सर्वाधिक ऊंची चोटी माउंट विंसन मैसिफ के फतह करने वाले पहले भारतीय थे ये।
और एवरेस्ट फतह करने वाले यानी एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाले ये प्रथम आंध्र प्रदेश के थे, यानी कि आंध्र प्रदेश के पहले व्यक्ति थे जिन्होंने एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी। तो ये सारे पॉइंट्स भी आप एक बार देख लेना। नेक्स्ट है, भारत का कौन सा राज्य ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, यानी कौन सा राज्य बिजनेस करने में कितना आसान है, किस राज्य के अंदर बिजनेस करना कितना आसान है, रैंकिंग में प्रथम स्थान हासिल किया है? तो यह है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश नंबर वन पे है, तेलंगाना नंबर दो पे है, हरियाणा नंबर तीन पे है और झारखंड है नंबर चार पे। हाल ही में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के अनुसार विश्व के सबसे अभिनव देशों में भारत का स्थान क्या है? ये भारत का स्थान है फिफ्टी सेवेंथ। पहले स्थान पर है स्विट्जरलैंड, दूसरे स्थान पर है नीदरलैंड और थर्ड नंबर पर है स्वीडन। स्विट्जरलैंड, नीदरलैंड, स्वीडन और हमारा इंडिया है फिफ्टी सेवेंथ पोजीशन पे। हाल ही में किस भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कोच ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो यह है तुषार अरोत। तुषार अरोत महिला क्रिकेट टीम के कोच थे, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। प्रेजेंट टाइम में जो हमारे पुरुष क्रिकेट टीम है उनके कोच कौन है? उनके कोच है रवि शास्त्री। और ये जो आप थर्ड नंबर में देख रहे हैं ग्रे क्रिस्टन, ये कब थे कोच? ये साउथ अफ्रीका के थे। जब हमारा इंडिया जो है 2011 में वर्ल्ड कप जीता था उस टाइम के ये कोच थे ग्रे क्रिस्टन। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे ये प्रश्न पूछा था, हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर ने 500 अंतर्राष्ट्रीय मैच पूरे कर लिए हैं? तो 500 अंतर्राष्ट्रीय मैच हाल ही में कंप्लीट कर लिए हैं ये एम एस धोनी ने, और ये तीसरे भारतीय हैं। पहले थे सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर पूरे वर्ल्ड में इनका नंबर वन पोजीशन है और हमारे इंडिया में फर्स्ट पे तो सचिन तेंदुलकर होंगे, सेकंड में राहुल द्रविड़ और थर्ड पोजीशन पर है एम एस धोनी। तो ये थे आज के करंट अफेयर के वीडियो। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। और PDF के लिए आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और बेल आइकन को दबाइए हमारे नए वीडियो का, लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। Thank you so much, have a nice day.